राधे राधे। जी हाँ, प्रेम से बोलिएगा राधे राधे। कैसे हैं आप सब? हमेशा की तरह हंसते खेलते और मुस्कुराते। मैं कहूँगी ऐसे ही रहा करो। जी हाँ, हंसते खेलते और मुस्कुराते। बहुत दिनों बाद वीडियो बना रही हूँ, एक प्रोजेक्ट में व्यस्त थी। जी हाँ, फिर से शुरू किया है। जहाँ से छोड़ा था उससे आगे शुरू करते हैं। जैसे कि श्रीरंग जी ने कोकल्या जोशी जी की बातों में आकर के कि भाई हमारे नरसी जी बहुत ज़्यादा मायरा लेकर आए हैं, जैसा कि श्रीरंग जी ने चाहा था वैसा कोकल्या जोशी जी ने बताया और उन्होंने एक रुपये का चांदी का शगुन का सिक्का दे दिया। फिर भी वो कहते हैं कुछ और बताओ और क्या-क्या लाए हैं। अब वो कहते हैं कि देखो, मेरी बातें सुनने के लिए आपको अपना दिल थामना पड़ेगा। बोले वो क्यों? बातें सुनने के लिए दिल थामने की क्या आवश्यकता है? बोले है ना आवश्यकता, बहुत बड़ी आवश्यकता है। बोले कैसे? बोले जो मैं आगे आपको बताऊंगा और आप सुनेंगे। सुनने का मतलब समझते हो? आपको दिल तो थामना ही पड़ेगा ना महाराज। अब वो बताते हैं कि नरसी जी जो मायरा लाए हैं, अब उसे आप ध्यान से सुनिए। छोटी तो बड़ी तुम्बा तो तुम्बड़िया, ये तुम्हारे सामान इत्यादि में है। बोले तुम्बा तो तुम बढ़िया, इस सब का हम क्या करेंगे? बोले वो आप जानो, पर जो नरसी जी लाए हैं वो मैं बता रहा हूं। सभी रिश्तेदारों को जो कपड़े लाए हैं वो हैं तुम सॉरी टोपी तो लंगोट। बोलो मेरे रिश्तेदार, श्रीरंग जी कहते हैं मेरे रिश्तेदार शादी विवाह के घर में टोपी तो लंगोट, अरे शादी में कौन टोपी और लंगोट पहनता है? बोले वही तो मैंने यही तो कहा था, दिल को थाम के सुनना। बोले टोपी तो लंगोट लेकर आया है, ये है उसका मायरा। बोले यही है, वो भी अत्यधिक मात्रा में लेके आया है। और महाराज उससे भी बड़ी बात कहूँ ना, उससे भी बड़ी बात कहूँ तो ढेरों तुलसी की माला लेके आया है। बोले ढेरों तुलसी की माला कौन पहनेगा? बोले आपके स्वागत के वास्ते है, गोपी तो चंदन का तिलक। बोले, ये मायरा भरने आया है कि कीर्तन करने आया है? कौन लाता है ऐसा मायरा? कभी कहीं सुना है, देखा है? बोले, देख के तो अभी आ रहा हूँ। बोले, मेरा एक रुपए का सिक्का ना तुम वापस कर दो। कौकल्य जोशी जी जानते थे कि ऐसी परिस्थिति आएगी, इसीलिए उन्होंने पहले ही एक रुपए का सिक्का अपनी धोती में बांध के अंदर कर लिया था। बोले, ले लो, कैसे लोगे? अब हमारा सबसे अहम चीज जो आती है वो यही है कि क्या करें, कैसे करें। श्री रंग जी कहते हैं, बहुत घनी बेइज्जती का काम किया है इस नरसी ने, किसी से मिलवाने लायक भी नहीं छोड़ा इसने हमें। बताइए, ऐसा मायरा कौन लेकर आता है? अभी वो ऐसा विचार कर ही रहे थे कि अपने वो लोग पहुंच जाते हैं जिन्होंने ठहराने की जो व्यवस्था थी वो की हुई थी। बोले कि सेठ जी, सेठ जी, आपके मायरेदार आए हैं, उन्हें कहा कौन सी जगह में रखें? बोले, ऐसे मायरेदार, ऐसा मायरा लेके आया है कि मन करता है कोई ठिकाना ही ना दूं। गांव के बाहर जो दस सालों से दुकान बंद पड़ी है ना, वो जाके उसे दो। अब वो लोग कहते हैं कि श्री रंग जी, वो दुकान की व्यवस्था तो बहुत ज़्यादा खराब है। बोले तो नरसी की व्यवस्था ही कौन सा बहुत अच्छी है, दो जाके उसको वही। अब वो कुछ बोले नहीं और उठा के चाबी चले जाते हैं। और जब जाते हैं तो सोचते हैं कैसे देंगे ये दुकान नरसी जी को, कैसे रहेंगे वो, ये तो जगह ही रहने लायक नहीं है। जी हाँ, आगे नरसी के साथ क्या होता है देखते हैं नानी बायरो मायरे के अगले प्रसंग में। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। मैं Darshna Sharma, राधे राधे।